ग्लोबल हंगर इंडिक्स में पडूसी देशों के मुकाबले भारत की रैंकिंग बेहत खराब 107 देशों में भारत 94 नंबर पर राहूल गांधी बोले भारत का गरीब भूका है क्योंकि सरकार सिर्फ अपने कुछ खास मित्रों की जेबे भरने में लगी भारत में घटने लगा कुरोना का कहर अक्टूबर के पहले दो हफ्तों में 18 फीजदी घटे संक्रमण के नए मामले मौतों में भी 19 फीजदी की किरावट बीदे 24 घंटे में आए 62 हजार नए मरीज कुरोना काल में UAE में हजारों लोगों के फसने के बाद अब वहां की सरकार ने आराज समेद पांच मुलकों के लिए रखे शर्थ बिना वापिस जाने का टिकेट और अकाउंट में कम से कम 2000 दिरहम के बिना दुबई में एंट्री नहीं बॉलिवुड अभिनेत्री कंगना रनौत की मुश्किले बढ़ी मुंबई की बांदरा कोट ने कंगना के खिलाफ सामप्रदाइक नफरत फैलाने के आरोप में FIR दर्ज करने का दिया आदेश RGD की अगुआई वाले महागडवन्धन ने किया मैनिफेस्टो जारी दसलाख लोगों को सरकारी नौकरी का वादा केंद्रियो मंत्री प्रकाश जावडेकर के बयान पर LJP अध्यक्ष चिराक पासवान का पलटवार बोले अगर LJP वोट कटवा पाटी है तो BJP ने पहले साथ क्यूं रखा राजस्थान में गुर्जर समाज ने फिर शुरू किया आरक्षन के लिए अंदोलन भारतपुर जिले में आज 12 बजे से 24 घंटे के लिए इंटरनेट पर पाबन दी पैरिस में अग्याथ हमलावर ने एक सिक्षक का काटा सिर्फ सिक्षक निच हात्रों को दिखाया था पैगंबर मोहम्मद साहब का काटून पोलिस की गोली से मारा गया हमलावर राश्टपती इमैनुवल मैकरों ने बताया आतं की हमला न्यूजिलेंड की प्रधान मंत्री जसिंडा आडिन की लेफ्ट विचारधारा वाली पार्टी की आम चुनावों में जवरदस्थ जीत अपने पद पर बनी रह सकती हैं जसिंडा